जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Wisdom Education पे। 29 अगस्त 2021 को bpsc के द्वारा auditor के एग्जाम का आयोजन करवाया गया है। इस पेपर का मैं एनालिसिस करने वाला हूँ auditor के पेपर का। और बिहार में जितने भी एग्जाम होने वाले हैं, चाहे वो 67th bpsc हो या CDPO हो या अन्य कोई भी एग्जाम हो, सभी एग्जाम के लिए ये इंपॉर्टेंट होने वाला। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक, भारत में संचित निधि से भुगतान किसके अनुमोदन के द्वारा किया जाता है? तो जहां संचित निधि हो वहां संसद हो जाएगी और जहां आकस्मिक निधि हो वहां राष्ट्रपति हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर टू, राज्यसभा में निम्न राज्यों में सीटों के उचित अवरोहीकरण, यानी सबसे अधिक राज्यसभा में सीट कहाँ से है? तो उत्तर प्रदेश से है, उसके बाद महाराष्ट्र से है, उसके बाद तमिलनाडु से है और उसके बाद बिहार से है। भारतीय संविधान के संशोधन किसके द्वारा प्रारंभ किया जा सकता है? लोकसभा और राज्यसभा दोनों के द्वारा प्रारंभ किया जा सकता है, तो इसका ऑप्शन डी बिल्कुल सही है। कैबिनेट शब्द का प्रयोग भारत के संविधान में सिर्फ एक बार किया गया है और वो किया गया आर्टिकल 352 में। आर्टिकल तीन सौ बावन में कहा गया है कि राष्ट्रपति कैबिनेट की स्वीकृति के उपरांत ही राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा करेंगे, तो सिर्फ एक बार किया गया है और वो ऐड किया गया है फोर्टी फोर्थ संविधान संशोधन के द्वारा इसको ऐड किया गया था। विधानसभा के दोनों सदनों द्वारा बिल पास होने के बाद राज्यपाल के पास निम्नलिखित में क्या विकल्प होते हैं? तो यहाँ पे ऑप्शन है कि कौन सा कथन असत्य है, तो यहाँ पे जो ये पांचवा कथन है ये बिल्कुल असत्य है और पांचवा आपको ऑप्शन नहीं है तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ई। पंचायत सदस्य की अयोग्यता का प्रश्न कौन निर्धारित करता है? तो राज्य के जो राज्यपाल होते हैं वो निर्धारित करते हैं, तो ऑप्शन ए यहाँ पे सही होना चाहिए। असत्य मेल करें, समान नागरिक संहिता आर्टिकल 44 में है। इसी तरह से पहला गलत है, दूसरा गलत है, तीसरा गलत है, इसमें सभी गलत हैं, सभी असत्य हैं। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? इसका ऑप्शन हो जाना चाहिए ऑप्शन डी, सभी असत्य हैं। उच्च न्यायालय के कार्य क्षेत्र में बदलाव किया जाता है केवल संसद के द्वारा किया जाता है। संसद ही उच्च न्यायालय के कार्य क्षेत्र में बदलाव करती है, क्योंकि आपने देखा होगा कि कुछ राज्य ऐसे भी हैं, आ, कुछ उच्च न्यायालय ऐसे भी हैं जो दो राज्य या दो से अधिक राज्यों को रेगुलेट करती है, वहाँ पे आ, वहाँ के लिए जो है आ, रेगुलेट करती है। मसलन आपको जैसे वेस्ट बंगाल है तो वेस्ट बंगाल जो है अंडमान निकोबार द्वीप समूह के लिए भी जो है रेगुलेट करती है, उसको भी रेगुलेट करती है। तो ये संसद के द्वारा किया जाता है, तो ऑप्शन ए इसका सही होना चाहिए। राष्ट्रपति को उसके कार्यकाल की समाप्ति के पूर्व किसके सुझाव पर हटाया जा सकता है? तो संसद के दोनों सदन, डी। राज्य में अध्यादेश, राज्य में अध्यादेश आर्टिकल 213 और ऑप्शन बी।
भारत में तृतीय पंचवर्षीय योजना और चौथी पंचवर्षीय योजना में कितने वर्ष का अंतराल है? पंचवर्षीय योजना से दो क्वेश्चन पूछा था auditor ने और आगामी एग्जाम में भी पंचवर्षीय योजना से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो ऑप्शन यहाँ पे बी सही होना चाहिए। 1966 से लेकर के 69, ये तीन वर्ष का जो गैप रहा था ये रहा था तीसरी और चौथी पंचवर्षीय योजना में, जिसे योजना अवकाश के रूप में कहा गया था। Question number 12, option C यहाँ पे एक लाख छब्बीस हज़ार चार सौ छः करोड़, ये टोटल इसका आंसर है। एक लाख छब्बीस हज़ार चार सौ छः रुपये है, सॉरी ऑप्शन सी है एक लाख छब्बीस हज़ार चार सौ छः रुपये प्रति व्यक्ति आय 2018 और 19 के अकॉर्डिंग। इसको हमने कई बार डिस्कस किया, पी एम एल ए। जब मैं आपके साथ ईडी के बारे में डिस्कस करता हूं तो मैं ज़रूर इसके बारे में डिस्कस करता हूं, prevention of money laundering act, क्योंकि इसको रेगुलेट करने की भी जिम्मेदारी ईडी को दिया गया है। तो इसका ऑप्शन है ऑप्शन डी। एचडीआई इंडेक्स में सभी आते हैं, जीवन प्रत्याशा भी आता है, प्रति व्यक्ति आय भी आता है और साक्षरता दर भी आता है। तो ये काफ़ी इजी क्वेश्चन कर सकते हो इसको, ऑप्शन डी। अगेन एक इजी क्वेश्चन है यहाँ पे कि नई औद्योगिक नीति जो आई थी वो प्राइवेटाइजेशन, लिबरलाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन तीनों को उसको समाहित किया था, तो ऑप्शन डी यहाँ पे बिल्कुल सही है। ट्राइसेम को लेकर के पहले भी bpsc ने क्वेश्चन पूछा, तो ये ग्रामीण विकास से संबंधित है। ये क्वेश्चन को आप टफ क्वेश्चन कर सकते हो, चूंकि आपको पता है कि औद्योगिक नीति जो आया था वो 1948 में आया था पहली, दूसरा आया था 1956 में, लेकिन एग्जैक्ट डेट पूछा है तो ये क्वेश्चन टफ हो जाता है। एग्जैक्ट डेट है 6 अप्रैल 1948। मेक इन इंडिया कार्यक्रम 25 सितंबर 2014, ये भी क्वेश्चन टफ क्वेश्चन कर सकते हो, डेट लोगों को इतना याद नहीं रहता, ऑप्शन सी यहाँ पे सही है। नाबार्ड जो संबंधित है वो कृषि सेक्टर से संबंधित है, वहाँ पे लोन देने का काम करती है, तो इसको ग्रामीण साख कर सकते हैं, ऑप्शन ए। छठी पंचवर्षीय योजना, पंचवर्षीय योजना से दूसरा क्वेश्चन auditor ने पूछा है। छठी पंचवर्षीय योजना हुआ था 1980 से 85। 2011 के जनगणना के अनुसार लिंगानुपात, तो लिंगानुपात जो होता है मैंने सर्च किया है 918 है और 935 है। तो ये जो लिंगानुपात है ये लिंगानुपात बिहार का लिंगानुपात है, और बिहार का जो शिशु लिंगानुपात है, चाइल्ड सेक्स रेशियो है, वो 935 है। दोनों से क्वेश्चन पूछा गया है, तो इसका आंसर होना चाहिए ई। जनगणना 2011 के अनुसार बिहार में सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? पटना है।
बिहार में टोटल जिलों की संख्या 38। स्मार्ट सिटी मिशन के तहत बिहार में चुने गए शहरों की संख्या चार शहर है। चार शहरों का नाम आपको पता होना चाहिए। एक तो पटना है, दूसरा है आपको मुजफ्फरपुर, तीसरा है भागलपुर और जो चौथा है वो है बिहार शरीफ। तो ये चार जिला है जिसको चुना गया है स्मार्ट सिटी मिशन के तहत, तो ऑप्शन बी सही है। जनगणना 2011 के अनुसार बिहार में साक्षरता दर कितना है? तो 61.80 है। ये 61.80 है, तो इसका आंसर ई होना चाहिए। 61.80 है तो इसका आंसर क्या होना चाहिए? ई होना चाहिए। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय में दिल्ली का प्रभारी अधिकारी कौन था? तो मेरे अनुसार ये ऑप्शन डी हो सकता है। जॉन निकोलसन पहले थे, हालांकि इसकी मृत्यु के बाद लेफ्टिनेंट हर्सन भी आए थे, लेकिन मेरे अनुसार इसका आंसर डी हो सकता है या ई भी हो सकता है। तो ये आयोग पे डिपेंड करेगा कि आयोग उसका क्या आंसर दिया था। पहले जॉन निकोलसन थे, इसकी मृत्यु के बाद कैप्टन हर्सन को बनाया गया था। तो देखते हैं इसमें आयोग क्या आंसर देता है। दिल्ली दरबार का आयोजन लॉर्ड लिटन के समय में 1877 में किया गया था। किस अधिनियम के द्वारा अंग्रेजों ने घोषणा किया कि भारत के अधिकारियों की नियुक्ति राष्ट्रीयता और रंग के भेदभाव के बिना किया जाएगा? तो इसका आंसर होना चाहिए ऑप्शन बी, 1833 का चार्टर अधिनियम। हालांकि मैं पूरी तरह से श्योर नहीं हूं, आप लोग इसको देख लेना या आयोग के आंसर का भी वेट कीजिए। द हिंदू एसोसिएशन की स्थापना एनी बेसेंट ने 1904 में किया था। 1904 में एनी बेसेंट के द्वारा किया गया था। ऑप्शन ए यहाँ पे बिल्कुल सही है। देखो इल्बर्ट बिल जो विवाद हुआ था वो हुआ था रिपन के समय में, तो एक का दो होगा। द्वितीय अफगान युद्ध हुआ था लिटन के समय में, तो एक का दो, दो का एक, तो एक का दो, दो का एक कहाँ पे है? तो ऑप्शन डी में है। अहरार अहरार आंदोलन से संबंधित नहीं थे, अहरार आंदोलन से संबंधित नहीं थे, तो सभी इससे संबंधित थे, तो इसका ऑप्शन ई होना चाहिए। हालांकि मैं श्योर नहीं, और ये टफ क्वेश्चन है क्योंकि अहरार आंदोलन किसी ने नॉर्मली पढ़ा नहीं होता, राइट। कभी मैंने सुना भी नहीं है कि अहरार आंदोलन क्या है, तो इस तरह क्वेश्चन बहुत टफ क्वेश्चन है, तो इसका आंसर ई होना चाहिए। हालांकि आयोग क्या डिसाइड करेगा वो मैं नहीं कर सकता हूँ, लेकिन मैंने जो सर्च किया उसके अकॉर्डिंग इसका आंसर ई होना चाहिए क्योंकि सभी संबंधित थे इससे। देखो ये क्वेश्चन इंटरेस्टिंग है। यदुनंदन शर्मा गया से संबंधित थे और कार्यानंद शर्मा जो है मुंगेर से संबंधित थे। तो एक का दो हो जाता है, दो का एक हो जाता है, एक का दो, दो का एक, तो ऑप्शन सी ही यहाँ पे आ रहा है, एक का दो, दो का एक।
निम्नलिखित में कौन सा सुमेलित नहीं है? Sachchidanand Sinha Indian People, S A Dange Navyug. देखो मोहम्मद अली लिखे हैं कॉमरेड, ये कंफर्म है। राजेंद्र प्रसाद लिखे हैं इंडिया डिवाइडेड, ये भी कंफर्म है। एस ए डांगे नवयुग नहीं लिखे हैं, ये कंफर्म है। लेकिन सच्चिदानंद सिन्हा इंडियन पीपल लिखे हैं या नहीं लिखे हैं ये मुझे श्योर नहीं है। तो इसका आंसर या तो बी हो जाएगा या तो इसका आंसर ई हो जाएगा। काकोरी डकैत कांड में सुखदेव सम्मिलित नहीं थे, तो ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही है। कौन से कथन सही नहीं है? चौरा चोरी कांड 1922 में हुआ था, 5 फरवरी 1922 को हुआ था, तो ए सुमेलित नहीं है, बाकी सब सही है। फतेह शाही विद्रोह, अगेन टफ क्वेश्चन। फतेह शाही विद्रोह के बारे में नॉर्मली लोग नहीं पढ़ा होता है, तो फतेह शाही विद्रोह एक्चुअल में जो है बिहार का जो जिला संबंधित था उससे, वो संबंधित था गोपालगंज और के आसपास के एरिया संबंधित था, तो ऑप्शन सी यहाँ पे सारण होना चाहिए। किस महीने पीर अली ने पटना में अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह शुरू किया था? तो इसकी मृत्यु ही हो गई थी 7 जुलाई अठारह सौ सत्तावन की मृत्यु हो गई थी। मोस्ट प्रोबेबली इसका आंसर होना चाहिए सी। अगर मैं श्योर नहीं हूँ, आयोग देखते हैं इसका क्या आंसर जारी करता है, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली इसका आंसर सी होना चाहिए। 7 जुलाई अठारह सौ सत्तावन को इसकी मृत्यु भी हो गई थी। बिहार किसान सभा की स्थापना उन्नीस सौ उनतीस में किया गया था और भारतीय किसान सभा की स्थापना 1936 में किया गया था। तो यहाँ पर क्वेश्चन पूछ रहा है बिहार किसान सभा, तो उन्नीस सौ उनतीस सही होगा। बिहार कांग्रेस कमेटी के पहले अध्यक्ष मजरुल हक। ये क्वेश्चन इजी क्वेश्चन है कि बिहार में 1922 में किस शहर में राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था? तो गया में हुआ था। 1912 में बांका में हुआ था और 1922 में जो है गया में हुआ था। क्वेश्चन नंबर 41 का आंसर हो जाएगा ये harmonic series. Question number 42 का आंसर हो जाएगा pi by four. Question number 43 का आंसर हो जाएगा 4, ऑप्शन बी हो जाएगा, इसका आंसर 4 होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 44 का आंसर हो जाएगा 1। क्वेश्चन नंबर 45 का आंसर हो जाएगा 51। अगर मैथ क्वेश्चन कर सकते हो आप, टफ था। क्वेश्चन नंबर 46 का आंसर हो जाएगा A plus B equal to one हो जाएगा। देखो ये कॉन्सेप्ट है इसका, log A B equal to होता है log A plus log B. तो इसको जब आप आ, ये करोगे log A by B plus log B by A, इसको मिनिमाइज करोगे तो ये हो जाएगा लॉग ए बट्टे बी गुना बी बट्टे ए, तो ये ये कट जाएगा, यानी A plus B equal to one. इसका सिंपल इस तरह से आंसर निकल जाएगा ऑप्शन बी।
ये भी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, इसका आंसर है बी, इसका आंसर है ऑप्शन ए। 49, 49 का आंसर है डी। क्वेश्चन नंबर 58, अभाज्य संख्याओं का योग। जो पहला अभाज्य संख्या होता है वो 2 होता है, उसके बाद 3 होता है, उसके बाद 5, 7, 11 प्लस 13, 17 प्लस 19। तो 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17 और 19 को जब आप जोड़ोगे तो ये आ जाएगा 77। साइंस का पोर्शन काफ़ी टफ क्वेश्चन पूछा था, तो कल के पेपर में सबसे टफ क्वेश्चन या टफ पार्ट जो कह सकते हो वो साइंस का पार्ट था। हीरे की चमक का कारण, ये बेसिक क्वेश्चन था, सभी को आता है normally question. Total internal reflection, पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है, ऑप्शन डी। एक लड़का दर्पण के सामने 30 सेंटीमीटर की दूरी पर खड़ा है, वो अपना सीधा प्रतिबिंब देखता है जिसकी ऊंचाई उसकी वास्तविक ऊंचाई का वन बाय फिफ्थ है। वह कौन सा दर्पण है? तो उत्तल दर्पण होना चाहिए, ऑप्शन बी सही है। कोहरे को हम नहीं देख सकते हैं क्योंकि कोहरे के बूंदों का प्रकाश प्रकीर्णन हो जाता है, ऑप्शन डी। सप्लाई लाइन में शक्ति का उच्च वोल्टता पे स्थानांतरित किया जाता है, तो ऑप्शन बी लग रहा है। अंग्रेजी का जो पेपर में देखा तो इसको देख करके ऑप्शन बी इसके लिए लग रहा है कि शक्ति क्षय को कम करने के लिए, लेकिन ऑप्शन डी को देखो, ये भी हो सकता है शक्ति क्षय को न्यून करने के लिए। तो अगर बी और डी दोनों होगा तो ये आंसर होना चाहिए, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली इसका आंसर बी होना चाहिए। बाकी आयोग के पे डिपेंड करेगा कि आयोग वो इसका आंसर क्या मानता है। एक फ्यूज तार की क्षमता निर्भर नहीं करती इसमें प्रवाहित धारा पे, तो ऑप्शन डी इसका होना चाहिए। ताप बढ़ाने पे धातु की वैद्युत चालकता घटती है क्योंकि, क्योंकि ऑप्शन ए इसका सही लग रहा है, या ऑप्शन कि तापमान बढ़ाने पे इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा बढ़ जाती है, तो ए इसका सही लग रहा है। हालांकि मैं श्योर नहीं हूँ कि इसका आंसर क्या होना चाहिए। कुछ क्वेश्चन को आयोग पे भी छोड़ देना चाहिए कि आयोग क्या डिसाइड करता है, लेकिन ये सब टफ क्वेश्चन कर सकते हो आप। क्वेश्चन नंबर 47, सभी चुंबकीय पदार्थ अपने चुंबकीय गुण खो देता है गर्म किए जाने पर, ऑप्शन डी बिल्कुल सही है। ताप तार आमीटर का प्रयोग किया जाता है तो इसको एसी और डीसी दोनों को मापने के लिए प्रयोग किया जाता है, ऑप्शन डी। फोटोन क्या है? प्रकाश ऊर्जा का एक कांटा, तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। इजी क्वेश्चन था फोटोन।
रेडियो एक्टिव सक्रियता दिखाने वाला हाइड्रोजन का तीन समस्थानिक होता है और जो तीसरा समस्थानिक होता है इसे कहा जाता है ट्राइटियम, ऑप्शन सी, और यही रेडियो एक्टिव होता है। भारत में पाए जाने वाला टाइटेनियम युक्त खनिज कौन सा है? इल्मेनाइट। इसका आपने ऑप्शन भी सुना नहीं होगा, इल्मेट इल्मेनाइट के बारे में ज़्यादा नहीं पढ़ा होगा, ज़्यादा नहीं सुना होगा, बहुत कम लोगों ने इल्मेनाइट के बारे में पढ़ा होगा। तो ऑप्शन यहाँ पे डी बिल्कुल सही है, इसलिए ये सब क्वेश्चन टफ क्वेश्चन कर सकते हैं। अगेन ये भी टफ क्वेश्चन है कि किस एंजाइम की उपस्थिति में ग्लूकोज या fructose C two H five O H में परावर्तित हो जाता है, तो जाइमेज इसका सही आंसर है। जिलेटिन का बहुधा प्रयोग आइसक्रीम बनाने के लिए किया जाता है, कोलाइड को अस्थायी करने में तथा क्रिस्टल बनाने से रोकने में। ऑप्शन बी सही लग रहा है। कौन सा कोलाइड नहीं है? तो दूध कोलाइड है, रक्त कोलाइड है, मक्खन कोलाइड है, लेकिन घी को मैंने कहीं कोलाइड नहीं देखा, तो ऑप्शन यहाँ पे सी बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर 65, 65 का आंसर सी होना चाहिए। यस, इसका आंसर सी है। N O N O two दोनों जो है एक रंगहीन गैस है, लेकिन जब दोनों को मिलाया जाता है तो गहरे भूरे रंग का गैस बनता है, तो ऑप्शन यहाँ पे सी बिल्कुल सही है। किसका क्वथनांक सबसे अधिक होता है? तो हाइड्रोजन ऑक्साइड यानी जल का क्वथनांक इसमें सबसे अधिक होता है। कीटाणु गेमिस गेमेक्सिन बनाने में किसका प्रयोग किया जाता है? Again tough question, benzene hexachloride का प्रयोग किया जाता है, ऑप्शन बी। विंटर ग्रीन तेल जो है क्या होता है? तो ये ऑप्शन डी बिल्कुल सही है, मेथिन सैलिसिलेट विंटर ग्रीन तेल कहलाता है। तो अगेन ये भी टफ क्वेश्चन है। यूरिया की पहचान किया जाता है, तो ऑप्शन ए यहाँ पे सही है जो मैंने सर्च किया है, बाई बायू बायूरेट परीक्षण के द्वारा किया जाता है, बायूरेट परीक्षण के द्वारा इसका पहचान किया जा सकता है, तो ऑप्शन ए यहाँ पे सही है। आजकल सर्वाधिक प्रचलित सुरक्षित शक्कर का विकल्प है, ऑप्शन बी यहाँ पे सही है। ये भी टफ क्वेश्चन है। थैलेसीमिया एक अनुवांशिक रोग है, इजी क्वेश्चन कर सकते हैं। रक्त का जो रोग होता है ये अनुवांशिक रोग है, रक्त से संबंधित है। एंटीमीबिया हिस्टोलिका की संक्रमण अवस्था होती है, बी सही है इसका। निम्नलिखित में कौन सा एक सत्य उभयचर जंतु नहीं है? कछुआ को सत्य उभयचर जंतु नहीं कहा जाता है। ऐसा प्राणी जिसमें रक्त होता है लेकिन रक्त नहीं होता लेकिन श्वसन करता है, तो हाइड्रा ऐसा प्राणी है, ऑप्शन सी। दीपक दीमक की आंख को सेलुलोज को पचाने के लिए किसका आ, क्या उपस्थित होता है? तो दीमक की आंत में जो सेलुलोज होता है उसको पचाने के लिए प्रोटोजोआ उपस्थित होता है, ऑप्शन ए। पक्षी अपने नाइट्रोजन युक्त बेकार पदार्थों को किस रूप में उत्सर्जित करते हैं? तो यूरिक एसिड के रूप में उत्सर्जित करते हैं, ऑप्शन डी।
नारियल के फलों का फैलाव होता है एंडोकॉर्प के द्वारा, तो उसका आंसर सी होना चाहिए, एंडोकॉर्प। द्विबीजपत्री पौधों के तनों का संवहनी बंडल सामान्यतः किस रूप में होते हैं? तो इसका आंसर मैं श्योर नहीं हूँ, उसके इसका आंसर मैं स्किप कर रहा हूँ, इसका आंसर मैं श्योर नहीं हूँ। अगर आपको पता है तो कमेंट सेक्शन में हमें बताएं। क्लोरोसिस उत्पन्न होता है, क्लोरोसिस जो नॉर्मली अभी तक मैंने सर्च किया है वो उत्पन्न होता है अंधेरा के कारण, तो ऑप्शन ए इसका सही होना चाहिए। हालांकि मैं पूरी तरह से श्योर नहीं हूँ, लेकिन मेरे अनुसार ये ऑप्शन ए होना चाहिए। जो पत्ते होते हैं वो पत्ते नॉर्मली पीला हो जाता है क्लोरोसिस के कारण। क्वेश्चन नंबर 80 का ऑप्शन सही आंसर है ऑप्शन बी प्लाज्मिड। चलो साइंस का क्वेश्चन समाप्त हुआ। अब क्वेश्चन मूव करते हैं हम लोग करंट के, और करंट का पेपर कल हमने डिस्कस किया था, इसलिए तेज़ी से मैं एक बार बताते हुए निकल जाऊंगा, क्योंकि कल मैंने डिस्कस किया था करंट के पेपर को लेकर के। एन एरा ऑफ डार्कनेस है, तो an era of darkness Shashi Tharoor लिखे हैं। ललित अकादमी के अध्यक्ष है उत्तम परछाने। नमस्ते ट्रंप कार्यक्रम का आयोजन किया गया था मोटेरा स्टेडियम में। कॉप 14 का आयोजन नई दिल्ली में किया गया था। कॉप 14 2019 में हुआ था और ये UNCCD का समिट हुआ था, United Nation Convention to Combat Desertification, मरुस्थलीकरण को रोकने के लिए ये समिट हुआ था। इसका 14वां समिट था जो नई दिल्ली में आयोजित किया गया था 2019 में। नरेंद्र मोदी की बायोपिक में जो एक्टर थे वो विवेक ओबराय थे और ये जो निर्देशक थे वो ओमंग कुमार थे। चुनावी बॉन्ड जनवरी 2018 में शुरुआत किया गया था। राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग के अध्यक्ष कौन है? एस सी शर्मा है, बी। डिफेंस एक्सपो 2020 का theme option C India the emerging defence manufacturing hub. Bharat के निर्वाचन आयोग पहली ट्रांसजेंडर एम्बेसडर थी गौरी सावंत। भारतीय विज्ञान कांग्रेस 2020 बेंगलोर। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के मुख्य अर्थशास्त्री गीता गोपीनाथ। कॉप 26, देखो ये जो कॉप 26 है ये UNFCCC से संबंधित है। UNFCCC United Nation Framework Convention to Climate Change, तो क्लाइमेट चेंज को रोकने के लिए ये कन्वेंशन होता है और इसका 26वां सम्मेलन होने वाला है ब्रिटेन के ग्लासगो में। ऑप्शन ए यहाँ पे सही है। Robot Sophia Saudi Arab, Saudi Arab के आधिकारिक नागरिक हैं। ऑस्कर की सर्वश्रेष्ठ फिल्म पैरासाइट।
स्टार खिलाड़ी कोबे ब्रायंट जो है बास्केटबॉल से संबंधित थे। पाकिस्तान की पहली महिला हिंदू जज Suman Kumari. Global vaccine summit 2020 United Kingdom. साहित्य का नोबेल मिला था लुइस ग्लुक को, ऑप्शन डी यहाँ पे बिल्कुल सही है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के कार्यकारी बोर्ड के अध्यक्ष थे डॉक्टर हर्षवर्धन, ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। वैश्विक वैश्विक प्रसन्नता सूचकांक वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स में लगातार कई वर्षों से फिनलैंड टॉप कर रहा है। कश्मीर की बेटी doctor Shatrughan Prasad, option A. Jal Jeevan Hariyali Abhiyan exact question date पूछ दिया, काफी टफ क्वेश्चन इसको कहोगे, इसका आंसर है 26 अक्टूबर 2019 को। बिहार के राज्य सूचना आयुक्त नरेंद्र कुमार सिन्हा, ऑप्शन डी। देश के कौन है? यशवर्धन सिन्हा। अयोध्या के राम जन्मभूमि ट्रस्ट में बिहार से नामित किया गया कामेश्वर चौपाल को। पेयजल के लिए गंगा उद्भव योजना का प्रथम चरण में सम्मिलित नहीं है, तो नवादा सम्मिलित नहीं है। सियासत से सदस्यता पुस्तक काफ़ी फेमस पुस्तक थी विजय कुमार चौधरी की, बिहार के उस समय में विधानसभा अध्यक्ष थे, अभी बिहार के शिक्षा मंत्री हैं। फिजिकल मॉडलिंग सेंटर वीरपुर में खोला गया है। तीसरा खेलो इंडिया कार्यक्रम जो हुआ था गुवाहाटी में हुआ था 2020। क्वेश्चन नंबर 109, डॉक्टर और नर्स का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष। और राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड जो है तीन महिलाओं को दिया गया था, ऑप्शन बी बिल्कुल सही है। ओके, अब आते हैं हम हिस्ट्री के पोर्शन पे। कौन सी पुस्तक बिंदुसार के अतिसिक्त क्षत्रिय वर्णित करती है? तो इसका आंसर दिव्यवादन होना चाहिए, मेरे अनुसार सी इसका आंसर होना चाहिए। हालांकि आयोग पे डिपेंड करेगा कि आयोग इसका क्या आंसर देता है, लेकिन मेरे अनुसार ऑप्शन सी इसका सही होना चाहिए। अगेन टफ क्वेश्चन है, इलाहाबाद स्तंभ अभिलेख में 21वीं पंक्ति में आर्यवर्त के कितने शासन का जिक्र किया गया? I think इसका आंसर सी होना चाहिए, बट मैं इसका श्योर नहीं हूँ। I think इसका आंसर सी होना चाहिए, but I am not sure. 113 का क्वेश्चन भी टफ क्वेश्चन कर सकते हो हिस्ट्री का, कि किसने तर्क दिया था कि गुप्त और उत्तरोत्तर गुप्त काल में धन अर्थव्यवस्था के पतन दिखाता है? तो I think R S Sharma book लिखे हैं, मे बी आर एस शर्मा इसका आंसर होना चाहिए, but I am not sure. अगर आपको एग्जैक्ट इसका आंसर पता है तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। भूमि अनुदान किन्हें दिए गए थे जो शाही दरबार से संबंधित थे? तो या तो इसका आंसर ब्राह्मण होगा या इसका आंसर ये हो सकता है। तो मेरे अनुसार इसका आंसर बी होना चाहिए, ब्राह्मण। इस क्वेश्चन को भी आप टफ क्वेश्चन कर सकते हैं।
अमीर ए शिकार की पदवी पर बलबन को किसने नियुक्त किया था? तो नसरुद्दीन महमूद शाह ने। ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल सही है। अकबर के समय में बिहार कितने सरकारों में बटा हुआ था? तो आठ सरकारों में बटा हुआ था। ऑप्शन सी, ये भी टफ क्वेश्चन है। परगना शेरशाह सूरी के समय में एक इकाई के रूप में था, प्रशासनिक इकाई के रूप में था, तो ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। आलमगीर नामा किसने लिखा? तो आलमगीर नामा लिखा है मिर्जा मोहम्मद काजिम। ऑप्शन ए बिल्कुल सही है, मिर्जा मोहम्मद काजिम ने इसको लिखा। खुद और मुकदम अलाउद्दीन खिलजी। Option B. Delhi में किस सुल्तान ने सिजदा प्रथा प्रारंभ किया? तो सिजदा प्रारंभ किया था बलबन ने और उसको समाप्त किया था शाहजहां ने। कपास की पैदावार के लिए कृषि विभाग की स्थापना की मांग किसने किया था? I think Manchester cotton supply association के द्वारा किया गया था, लेकिन I am not sure इसका आंसर एग्जैक्ट क्या है, मुझे एग्जैक्ट पता नहीं है, बट मेरे अनुसार I think Manchester cotton supply association के द्वारा किया गया था। बाकी आयोग के आंसर आने के बाद एग्जैक्टली पता चलेगा। बंगाल में नए अभिजात वर्ग की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? तो मुर्शिद कुली खां के द्वारा किया गया था। अमृत बाजार पत्रिका, इजी क्वेश्चन है, शिशिर कुमार घोष। जो क्वेश्चन आपके लिए इजी है वो सबके लिए इजी है। जैसे ये क्वेश्चन अगर इजी है तो आपके लिए इजी है तो सबके लिए इजी है। नॉर्मली क्या होता है कि टफ क्वेश्चन आपको एग्जाम में इन करवाता है। देसी राज्यों से संबंध में सर्वोच्चता की शक्ति को सुस्पष्ट रूप से परिभाषित किया था तो लॉर्ड कर्जन ने किया था। ये क्वेश्चन टफ क्वेश्चन कर सकते हैं। ऑप्शन डी। किसने दासता के संस्थान की आलोचना की और इसको गैर इस्लामिक इस्लामिक बताया था? तो इसमें भी मैं श्योर नहीं हूँ, इसलिए मैं इसका आंसर नहीं दे रहा हूँ। इसका एग्जैक्ट आंसर क्या है मुझे एग्जैक्टली नहीं पता। अठारह सौ सत्तावन क्रांति के दौरान पटना डिवीजन का जो है कमिश्नर कौन था? विलियम टेलर था। ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर 127, 21 अगस्त 1858 को ब्रिगेडियर डगलस के अधीन ब्रिटिश सैन्य दल के विरुद्ध बहादुरी के साथ युद्ध लड़ा था तो कुंवर सिंह लड़े थे। तो बिहार से एक ही व्यक्ति थे जो कुंवर सिंह थे। अभिनव भारत सोसाइटी की स्थापना 1904 में बी डी सावरकर के द्वारा किया गया था। Option B. देखो सविनय अवज्ञा आंदोलन यहाँ पे क्वेश्चन पूछ रहा है कि शामिल होने का निर्णय किसने लिया था? तो निर्णय गांधी जी ने लिया था। हालांकि ये क्वेश्चन नहीं पूछ रहा है कि पहला जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन पहले व्यक्ति कौन थे, दूसरे व्यक्ति कौन थे, तो ये क्वेश्चन नहीं पूछ रहा। क्वेश्चन पहले व्यक्ति थे विनोबा भावे और दूसरे व्यक्ति थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, लेकिन शामिल होने का निर्णय गांधी जी ने लिया था। तो ऑप्शन डी इसका सही होना चाहिए। नवंबर 1936 में भागी आ, भा, पट्टेदारों को जमींदारों से बेदखल प्रयासों के विरुद्ध बहरिया ताल आंदोलन जो चलाया था वो चलाया था बिहार किसान सभा ने। ऑप्शन सी यहाँ पे सही होना चाहिए, but I am not sure, लेकिन मेरे अनुसार इसका आंसर सी होना चाहिए।
ये काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, इसमें काफ़ी लोग फंसे होंगे। देखो दूनागिरी है उत्तराखंड में, मिकिर आपको असम में पड़ता है, और नीमगिरी, यहाँ पे नीलगिरी नहीं है, कई लोग नीलगिरी समझ लिए होंगे, ये है नीमगिरी, तो ये भी उड़ीसा में है। तो इसका आंसर जो है कौन सुमेलित नहीं है, तो ऑप्शन ए इसका सही होना चाहिए। आबोर जो है, आबोर झारखंड में नहीं है, आबोर आपको है अरुणाचल प्रदेश में, तो इसका ए सुमेलित नहीं है, बाकी तीनों सुमेलित है। यहाँ पे नीमगिरी की जगह कई लोगों ने नीलगिरी पढ़ लिया होगा, तो नीमगिरी है उड़ीसा में, नीलगिरी है आपको साउथ में। निम्नलिखित में कौन सा कथन सही नहीं है, तो इसका जो है आंसर सी होना चाहिए, इसका आंसर सी होना चाहिए मोस्ट प्रोबेबली, और डी भी मुझे लग रहा है। देखो सी आंसर क्यों है कि भारत की सबसे बड़ी जो समुद्री तट है, समुद्री बीच जो है वो है मरीना बीच, और मरीना बीच कहाँ पे है आपको चेन्नई में पड़ता है। तो ऑप्शन सी तो बिल्कुल गलत है। और जो है महान संभ्रांत संभ्रावंश जो है, आ, ये जो एरिया है महान संभ्रावंश, ये एरिया राजस्थान के क्षेत्र में तो है, गुजरात के क्षेत्र में है कि नहीं ये मैं श्योर नहीं हूँ। तो मेरे अनुसार इसका आंसर मोस्ट प्रोबेबली सी होना चाहिए, हालांकि इसका आंसर ई भी हो सकता है, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली इसका आंसर सी होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 133, अमरावती कावेरी की सहायक नदी है, भवानी है, हेमावती है, दूधगंगा नहीं है। तो इसका आंसर हो जाएगा 1 2 4, यानी ऑप्शन बी इसका सही होना चाहिए। 2011 की जनगणना के अनुसार कौन सा कथन सही नहीं है? भारत की जनसंख्या 382 प्रति व्यक्ति प्रति वर्ग है जनसंख्या घनत्व। सबसे कम लिंगानुपात पंजाब को इंगित करता है, तो ये तो बिल्कुल गलत है, ये भी गलत है, तो दो गलत मिल गया तो इसका आंसर हो जाना चाहिए ई। कहवा में अग्रणी है, कहवा यानी कॉफी में जो अग्रणी हमारा स्टेट है वो है कर्नाटका। अनुसूचित जनजाति का अधिकतम प्रतिशत, सबसे अधिक अनुसूचित जनजाति यानी एसटी जो है वो है आपको मध्य प्रदेश में, लेकिन प्रतिशत पूछ रहा है तो प्रतिशत मिजोरम में सबसे अधिक। क्वेश्चन नंबर 137, अगेन एक टफ क्वेश्चन इसको कह सकते हैं, और ये क्वेश्चन पूछा है, ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से पूछा है। कोटिगागो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है गोवा में है, दलमा है झारखंड में, मुकाम्बिका कर्नाटका में है, लेकिन नैयर जो है ये छत्तीसगढ़ में नहीं है, नैयर है आपको केरला में। तो ऑप्शन सी यहाँ पे सही होना चाहिए।
138 किस एक कृषि उपज का भारत विश्व में सबसे अधिक उत्पादन करता है? तो कपास का करता है, option A. Question number 139 का निम्नलिखित में कौन से एक रूस की नदी है जो प्रशांत महासागर में बहती है? तो आमूर यहाँ पे बिल्कुल सही है, ऑप्शन सी। कोटा किन्नाबालू सर्वोच्च शिखर है कहाँ के? तो मलेशिया के, ऑप्शन डी बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर 141, देखो ए का जो है दस लूट कहाँ का है? ईरान का, और रब अल खाली है सऊदी अरब का, तो एक का दो, दो का चार का चार, एक का दो, एक का दो, चार का चार, ऑप्शन सी आपको मिल जाता है सही मैच। क्वेश्चन नंबर 142, भूमध्य सागरीय प्रकार की जलवायु नहीं है, तो इसका आंसर मोस्ट प्रोबेबली होना चाहिए बी, उत्तरी न्यूजीलैंड इसका आंसर होना चाहिए, ऑप्शन बी। कौन से कथन सत्य नहीं है? सत्य नहीं है तो इसका आंसर होना चाहिए ऑप्शन सी इसका होना चाहिए, क्योंकि कोरोसी ज्वालामुखी यूएसए में नहीं है, ये ज्वालामुखी है केन्या में, कोरोसी केन्या में एक ज्वालामुखी है। बाकी सभी कथन सही है। बिहार में सोमेश्वर पहाड़ी जो है वो पश्चिमी चंपारण में है, तो ऑप्शन ए यहाँ पे सही होना चाहिए। ककोलत जलप्रपात बिहार का काफ़ी फेमस जलप्रपात है, नवादा जिले में कई बार क्वेश्चन पूछा गया है इससे। बिहार में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व, ये भी कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। बिहार में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व जो है वो शिवहर का है। निरंजना नदी, बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी निरंजना नदी के तट पे, इसके फाल्गु नदी भी कहा गया, ऑप्शन डी। औसत वार्षिक वर्षा किस जिला में सर्वाधिक होता है? तो किशनगंज में सर्वाधिक होता है। सर्वाधिक साक्षरता दर किस जिला का है? तो वो रोहतास का है। और सबसे अधिक उत्पादन किसका हुआ है? तो गेहूं का सबसे अधिक उत्पादन हुआ है 2017-18 में। तो चलिए ये पेपर था, इस पेपर के आइडिया आगे या इस पेपर के एनालिसिस के आधार पर आपको पता चला होगा कि क्या इंपॉर्टेंट होने वाला आगामी एग्जाम में। साइंस पे काफ़ी वर्क करने की ज़रूरत है और करेंट सेक्शन जो है पुराने करेंट भी पूछे गए हैं, जितने करेंट इसमें जो पूछे गए थे वो 2020 के पूछे गए थे, तो हो सकता है आगामी एग्जाम में भी आपको पुराने करेंट पूछे जा सकते हैं। डेट वगैरह काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कुछ योजनाओं का डेट पूछ दिया है, इसी तरह से पंचवर्षीय योजना से भी क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो चलिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, थैंक यू सो मच.